तो ये एपिसोड आपकी life transform कर देगा हर किताब की एक birth history होती है और इस किताब का जन्म हुआ है उस author के हाथ जो Australia के एक hospital में नर्स का काम करती थी और उन patients का ध्यान रखती थी जो अपनी life की आखरी stage में वहां आते थे इनी patients से बातचीत की दौरान Brownie ने realize किया कि हर मरते इनसान के मन में कोई ना कोई regret जरूर था और कमाल के बात ये थी कि patients में आपस में कोई similarity नहीं थी लेकिन उनके regrets similar थे उन्हीं में से top 5 regrets के बारे में Brownie ने अपनी किताब में लिखा है जो कि अब मैं आपसे share करने जा रही हूँ ताकि आप वो regrets ना धोराएं Regret number 1 काश मेंने अपनी जिंदगी अपने हिसाब से जी होती ये परवा करे बगार कि लोग क्या सोचेंगे हर मरते इंसान के मन में ये regret था कि वो पूरी जिंदगी ये सोचते रह गए कि लोग या सोचेंगे और कभी अपने मन की नहीं करी ऐसे कपडे मत पहनो लोग क्या सोचेंगे ये मत करो लोग क्या सोचेंगे और आज जब वही लोग अपने deathbed पर हैं, मरने जा रहे हैं और जिन लोगों की परवा में उन्होंने पूरी जिन्दगी निकाल दी उनमें से एक इंसान मिलने नहीं गया कुछ लोगों ने अपने 1% partner से शादी नहीं करी लोग क्या सोचेंगे कुछ लोगों ने अपना passion follow नहीं किया लोग क्या कहेंगे कुछ लोगों ने अपनी dream job follow नहीं करी लोग क्या सोचेंगे मैं सिर्फ यह कह रही हूँ कि जिन चीजों में आप believe करते हैं उनके लिए extend लीजिए अगर आप पूरी जिन्दगी यही सोचते रह जाएंगे कि लोग क्या सोचेंगे लोग क्या कहेंगे तो एक ना एक दिन ये regret आपको भी होगा Regret number two जो जादा तर males को था वो ये था कि काश मैंने इतना काम ना किया होता काश मैंने अपने spouse के साथ अपने parents के साथ जादा time बिताया होता काश मैंने अपने बच्चों को बड़ा होते देखा होता यहां author का यह मतलब बिल्कुल नहीं है कि आप hard work मत कीजिए But if you are becoming successful at the cost of your youth वो prime time जो आपकी life में कभी लोटके नहीं आने वाला है then you are paying a phenomenally heavy price for that success तो अपनी life को plan कीजिए जो लोग आपके दिल के करीब है ना उनके लिए समय निकालिए वरना एक ना एक दिन ये regret आपको भी होगा Regret number 3 काश मुझ में इतनी हिम्मत होती कि मैं लोगों को अपनी feelings बता सकती और feelings से यहां author का मतलब सिर्फ romantic feelings नहीं है काश मैं अपनी मा को बता सकती कि मैं उससे कितना प्यार करती है काश मैं अपने भाई से कह सकती कि वो मेरी life में कितना important है काश मैं अपनी cousin को बोल सकती कि एक दिन उसने मेरा कितना दिल दुखाया था day to day life में जो लोग हमारे नजदी की हैं जो हमारे दिल के करीब हैं या तो हम उन्हें फॉर ग्रांटेड लेते हैं यह सोचते हैं चलो छोड़ो आज नहीं फिर कभी कहा देंगे कहीं यह रिष्टा खराब ना हो जाए अगर आपके मन में कोई ऐसी बात है जो आपको लगता है जॉब के लिए बाहर चले गए होंगे लेकिन वी लिव इन गोल्डन एरा आप उन्हें फोन कर सकते हैं वीडियो कॉल कर सकते हैं टेक्स कर सकते हैं प्लीज गेट बैक टू यो फ्रेंड्स वरना दोस्तों को खो देने का रिग्रेट आपको भी जरूर होगा रिग्रेट नमबर फाइव काश मैंने अपने आपको खुश रहने दिया होता हर मरते इंसान ने बात मानिये कि उसे पता था उसे किस चीज़ से खुशी मिलती है पर उसने अपने आपको वो काम नहीं करने दिया या जिन्दीगी पर ये सोचा कि उसकी खुशी किसी और से जूड़ी है आपके खुशी का कंट्रोल आपके खुद के हातों में है और इस बात को आप जितनी जल्दी समझ लोना उतना आपके लिए अच्छा है वरना ये रिग्रेट आपको जरूर होगा आपने कभी किसी मरते इंसान को ये कहते है सुना है कि काश में एक बंगला और बना लेता काश में एक प्लॉट और खरीद लेता काश में थोड़ी जूल्ड़ी और बनवा लेती नहीं ना मरते समय मिटीरिलिस्टिक चीज़ों का रिग्रेट नहीं होता दिग्रेट उन चीज़ों का होता है जो हमारे आसपास थी हमारी रीच में थी लेकिन हमने फिर भी उनकी कदर नहीं करी